हेलो एवरीवन, तो अगर आप सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ आ चुकी है। श्रम संसाधन विभाग बिहार पटना ने एक और नोटिफिकेशन जारी कर दिया है जहां पर तिरसठ वैकेंसीज को ऐड किया गया है। तो अब आपके पास total number of vacancies चार सौ बयालीस हो चुकी है। तो अब कोई बहाना नहीं चलेगा कि वैकेंसीज कम है या वैकेंसी ज़्यादा है। अभी हो सकता है कि आगे और वैकेंसी ऐड हो। तो यहाँ पर ये जो श्रम संसाधन विभाग है इसकी वैकेंसीज और ऐड हो चुकी हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो ऐड हुई है वो तिरसठ हुई है। इसको आप यहाँ देख सकते हैं कि जो अनारक्षित वर्ग है यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी है उसके लिए पैंतीस पोस्ट है। शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए कोई पोस्ट नहीं है, अनुसूचित जनजाति के लिए कोई पोस्ट नहीं है, जाति के लिए ग्यारह पोस्ट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग आठ पोस्ट है, पिछड़ा वर्ग दो पोस्ट है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में छह पोस्ट है, पिछड़े वर्ग की महिला जो है यहाँ पर उनके लिए एक पोस्ट है। तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो तिरसठ है, जिसमें महिलाओं के लिए अठारह सीट्स रिजर्व रहेंगे। तो ये बहुत अच्छा नोटिफिकेशन है। हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी में और सीट्स ऐड हो, तो आप लोग मन लगा के पढ़िए। हाँ, जो आपकी न्यूनतम एज होनी चाहिए यानी कि मिनिमम इक्कीस इयर्स होने चाहिए। आप इसको समझ लें कि आपका जो मिनिमम एज है यानी कि न्यूनतम उम्र सीमा है ये एक अगस्त दो हज़ार तेईस से कैलकुलेट होगा। अगर आपको कैलकुलेशन में दिक्कत है दोनों के लिए यानी कि बाल विकास परियोजना सी डी पी ओ के लिए भी और आपके बीपीएससी के लिए भी। साथ ही साथ आपका जो मैक्सिमम एज है, अधिकतम उम्र की गणना जो है वो एक अगस्त दो हज़ार बाईस से ऐड होगी। ठीक है, तो आप इसको यहाँ पे देख सकते हैं। और अब आप पंद्रह जुलाई से लेकर पाँच अगस्त के बीच में आपके पास यही यही डेट का सीमा है। आप sixty nine B P S C B P S C dot B I H dot nic dot in के साइट पर जाके अपने फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए। लास्ट डे तक का वेट मत कीजिए क्योंकि जनरली साइट जो है वो बिजी हो जाती है। BPSC Wallah हमेशा आपके साथ रहेगा। आपको इससे रिलेटेड जो भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कहीं आपको कोई भी डाउट हो रहा है फॉर्म भरने में या तैयारी करने में, ये भी आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। Thank you.